आर वन फाइव भी एक सौ पचपन सी में है और ये भी एक सौ पचपन सी में। ठीक है, देखो बिल्कुल खत्म हो गया टायर, मैं आपको दिखाऊँगा ना। इतना सही माइलेज देती है ना ये। थोड़ा थोड़ा ना मिनी हायाबुसा जैसा लगता था। पहले दोस्तों कैसे हैं आप सब लोग, आशा करता हूँ अच्छे होंगे। एक और नई वीडियो आप लोगों के लिए लेके आ गया हूँ जिसमें आपको शेयर करने वाला हूँ अपना ओनर एक्सपीरियंस इस बाइक को लेके। ये बाइक लगभग सात साल पुरानी हो चुकी है, 2016 मॉडल है। तो आज इस वीडियो में आपको बताऊंगा कि अगर आप ये बाइक लेना चाह रहे हैं, पुरानी लेना चाह रहे हैं या नहीं लेना चाह रहे हैं, क्या क्या चीज़ इस बाइक में अच्छी है और क्या क्या चीज़ इस बाइक की बुरी है जो आदमी को इरिटेट कर सकती है, एक राइडर को इरिटेट कर सकती है। तो दोस्तों मेरा नाम है अंकित और आप देख रहे हैं Advice Addict यूट्यूब चैनल। दोस्तों चलिए इस वीडियो को शुरू करते हैं और जानते हैं इस बाइक के बारे में पूरा डिटेल में कि क्या कुछ माइलेज देती है, क्या कुछ मेंटेनेंस कॉस्ट है और ये रिलायबल है या नहीं। तो दोस्तों सबसे पहले हम बात करेंगे इसके लुक्स की, ठीक है। तो लुक्स अगर आप देखें तो इस बाइक में 2016 के समय में एक हैलोजन लैम्प मिलता था, ठीक है। अब इसमें क्या है, एलईडी दे दिया गया है, लेकिन उस समय में हैलोजन लैंप ही आता था। फ्रंट में आपको हैलोजन लैंप मिलता है, जिसका जो थ्रो मैं कहूँगा मतलब कुछ उतना खास है नहीं, मेरे को कुछ उतना खास लगता नहीं है, क्योंकि हाईवे पे इस हेडलाइट के साथ चलना बहुत ही ज़्यादा इरिटेटिंग और बहुत ही ज़्यादा मुश्किल होता है। सिटी में फिर भी आप इसको जो है मैनेज कर सकते हैं, लेकिन हाईवेज पे आपको ये बहुत ज़्यादा इरिटेट करती है, क्योंकि इसमें जो लाइट है कुछ दिखाई देता नहीं है, ठीक है। आप अगर हाईवे के लिए प्लान कर रहे हैं तो आपको एक लाइट एक्स्ट्रा लगानी ही पड़ेगी इस बाइक में, ठीक है। उसके बाद दूसरी चीज़ जो है इस बाइक की जो ब्रेकिंग है, ब्रेकिंग इस बाइक की बहुत औसम है। और ये सिंगल डिस्क वाला था, इसमें डबल डिस्क भी आती थी। तो ये बेसिकली क्या है, सिंगल डिस्क वाला है, तो ब्रेकिंग इसकी इतनी अल्टीमेट है, आप जहाँ चाहोगे ना वहाँ गाड़ी थम जाएगी। तो ये इसका थोड़ा पॉजिटिव पॉइंट है, क्योंकि इसमें बाई ब्रेक के ब्रेक्स दिए गए हैं, ठीक है। और ब्रेकिंग बहुत अच्छी है बाइक की। और माइलेज की अगर हम बात करें, चलो दोस्तों इसके बाद मैं आपको बताता हूँ माइलेज। माइलेज इसका इतना अच्छा है ना कि हाईवे पे आप इसमें 40 प्लस आराम से माइलेज निकाल सकते हैं। और कुछ कुछ राइडर्स मैंने जो नई बाइक है मैंने कुछ कुछ देखी है वो 45-50 भी निकाल देते हैं, ठीक है। लेकिन ये वाला कार्बोरेटर है, लेकिन जो अब आ रही है वो एफ I आ रही है। तो कार्बोरेटर में आपको एक बेनिफिट है कि अगर आपको परफॉर्मेंस बढ़ानी है आप परफॉर्मेंस बढ़ा सकते हैं, आपको माइलेज बढ़ानी है तो आपको माइलेज बढ़ानी है तो आप माइलेज बढ़ा सकते हैं। ये सारी चीज़ें हैं आपको इसके अंदर मिलती है। उसके बाद इसके अंदर क्या है, पूरा डिजिटल कंसोल मिलता है, ठीक है। इसका जो कंसोल है ना वो बहुत ही अल्टीमेट लगता है। सुजुकी की मल्टीपल आपने बाइक्स में और ब्रेंगम वगैरह में इन सब में ये देखा होगा, तो ये काफ़ी ज़्यादा अल्टीमेट लगता है। इसमें आपको ना पूरी इन्फॉर्मेशन मिल जाती है, मतलब इतनी सी स्क्रीन में आपको जो है लगभग सारी इन्फॉर्मेशन मिल जाएगी, जैसे कितनी स्पीड चल रही है, कौन से गियर में है, टाइम क्या हुआ है, ट्रिप ए, ट्रिप बी, और आपका मल्टीपल चीज़ें जैसे फ्यूल आपको यहाँ पे दिख जाएगा ये, और आपको आरपीएम यहाँ पे मिल जाएंगे, ठीक है। यहाँ पे एक आरपीएम ब्लिंकर भी मिलता है, अगर आपको लिमिट सेट करनी है आरपीएम की तो आप वही वो भी सेट कर सकते हैं। फॉर एग्जांपल अगर आप 60 की स्पीड पे जो है इसकी लिमिट सेट करते हैं और आप बाइक जब 60 क्रॉस करेगी तो वो है ब्लिंक करना शुरू कर जाएगा, ठीक है। तो ये जो ब्लिंकर रहेगा इसको ब्लिंक करेगा बेसिकली, तो ये चीज़ एक अच्छी है। उसके बाद इसमें क्या है, हैलोजन इंडिकेटर मिलते थे। इसके ओ आर वी एम इतने बेकार है ना, इतने घटिया है ना, ये मैंने जुगाड़ किया हुआ है इसका, तो इसलिए थोड़े बहुत टाइट हैं, वरना ये लूज़ होते रहते हैं, हर हमेशा लूज़ हो जाते हैं। एक ट्रिप के बाद ये लूज़ होने शुरू हो जाते हैं।
तो ये बहुत बड़ी समस्या है इस बाइक में। तो इसीलिए और इंडिकेटर भी ना इसके जो हैलोजन वाले मिलते थे, इसमें आपको अभी भी नहीं मिलते हैं एलईडी। जैसे डोमिनार वगैरह में, बजाज में आपने पल्सर वगैरह में आपने देखा होगा ना, अब उन्होंने पल्सर जैसी बाइक में भी एलईडी देने शुरू कर दिए, जो पल्सर एन या एन सीरीज़ की बाइक्स हैं, लेकिन इसमें उस समय भी ऐसे ऐसे हैलोजन मिलते थे आपको, ठीक है। आगे वाले मैंने चेंज करा दिए हैं, वरना मतलब मेरे को बड़े अजीब लगते थे। ये पीछे वाले इंडिकेटर ना बड़े घटिया लगते हैं इसके। उसके बाद अगली चीज़ जो इसकी अच्छी है ना, देखो, वो है इसका एग्जॉस्ट। इसका जो एग्जॉस्ट है ना, बहुत ही अल्टीमेट लगता है देखने में। और मतलब जिन लोगों ने बाइक को देखा नहीं है ना, और जिन लोगों ने बहुत कम देखा है इस बाइक को, जो जो अब वाली सुजुकी जिक्सर आ रही है ना, उसको तो उन्होंने लुक ही खत्म कर दिया बिल्कुल। वरना जो ये वाला मॉडल था ना, ये थोड़ा थोड़ा ना मिनी हायाबुसा जैसा लगता था। तो अभी भी जब मैं रोड पे लेके इसको निकलता हूँ ना, तो बहुत से लोग मेरे से पूछते हैं, भैया कौन सी बाइक है, कितने की बाइक है? क्योंकि मैंने जो इसका वाइजर है ना फ्रंट वाला, ये पूरा एक्सटैंड किया हुआ है, ठीक है। अगर ये वाइजर ना होना भाई, तो फिर ये इसकी फ्रंट लुक भी कुछ खास नहीं थी, लेकिन वाइजर लगने के बाद इसकी जो है लुक बहुत ही अच्छी आती है। और जो नई वाली है ना, मैं उसके लुक्स में मेरे को बिल्कुल घटिया लगते हैं, स्कूटी जैसे लुक लगते हैं उसके मेरे को बेसिकली, लेकिन इसके बढ़िया लगते हैं लुक्स। उसके बाद अगली चीज़ अच्छी है देखो इसका हैंडल बार, ठीक है। इसका ये ये पॉस्चर है बैठने के बाद ना, ये देखो जैसे एक टूरर बाइक का होता है ना, इसमें आपको क्लिफॉन्स नहीं मिलते हैं इस वाले मॉडल में। तो क्लिफॉन्स में क्या होता है ना, आपको बहुत ज़्यादा झुक के बैठना पड़ता है। एक मैंने कंपेरिजन वीडियो भी बनाई थी इस वाली बाइक की और जिक्सर 250 की, जो लेटेस्ट वाला वेरिएंट है उसकी, वो आप देख लीजिएगा, मैं आई बटन में डाल दूंगा, डिस्क्रिप्शन में भी डाल दूंगा। उसमें क्या बहुत झुक झुक के बैठना पड़ता है, तो उसमें क्या टूरिंग नहीं कर सकते। लेकिन इस बाइक का प्लस पॉइंट क्या है कि आप इस पर टूरिंग भी अच्छी खासी कर सकते हैं, ठीक है, क्योंकि हैंडल इसका थोड़ा सा ऊपर है, ठीक है दोस्तों, ये हो गया। फिर अगला है इसका माइलेज। माइलेज इसका इतना सही है ना, इतना सही माइलेज देती है ना, हाईवे पैंतालीस पचास निकाल देती है, ठीक है। आप मान के चलो अगर सही से चलाते हो, ये तो थोड़ी बाइक पुरानी होगी, थोड़ा कम देती है, और बाकी इसका माइलेज अच्छा है। और पिकअप भी ना इस बाइक का अपने सेगमेंट में बहुत ही अल्टीमेट है, ठीक है। हालांकि अभी बहुत से लोग नीचे कमेंट करेंगे कि भाई आर वन फाइव भी एक सौ पचपन सी सी में है और ये भी एक सौ पचपन सी सी में, तो भाई प्राइस कंपैरिजन करो, ठीक है, इसमें और उसमें कितना प्राइस का फ़र्क है। ये आती है एक लाख सत्तर पचहत्तर हज़ार रुपये की ऑन रोड अब, ठीक है, उस समय तो एक लाख के अंडर आती थी ये, और एक लाख पचहत्तर हज़ार की आती है। और आर वन फाइव कितने की आती है, दो लाख पच्चीस हज़ार, दो लाख तीस हज़ार, दो लाख चालीस हज़ार तक भी पहुँच जाते हैं कस्टमाइज वेरिएंट अगर आप लेते हो तो। तो प्राइस कितना बड़ा डिफरेंस है यार, चालीस पचास हज़ार का डिफरेंस है, ठीक है। और टॉप स्पीड इसकी लगभग है 120 130 के आसपास है। मैंने कुछ वीडियोस देखी इसमें 130 132 भी ये क्रॉस करती है, और आर वन फाइव एक सौ पैंतालीस एक सौ पचास तक टच कर जाती है। तो 10-20 का जो है डिफरेंस है टॉप स्पीड में। अदरवाइज फ़र्क में आप प्राइस भी देखो ना कितना डिफरेंस है। अगर मुझे दो लाख पच्चीस हज़ार रुपये लगाने होंगे तो फिर मैं जिक्सर 250 लूँगा as compare to R one five. अगर मुझे पिकअप चाहिएगा, अगर मुझे बड़ी बाइक भगाने के लिए चाहिए होगी, लेकिन लुक्स के लिए चाहिए थी तो ये बाइक ठीक थी, ठीक है। उसके बाद इसका देखो जो अगले वाला टायर है ना, अगले वाले टायर की जो चौड़ाई है वो भी काफ़ी अच्छी खासी है। और जो रिम है ना, और जो ये विड्थ है देखो, मतलब ज़्यादा बिल्कुल ऐसा लगता है कि बहुत ही पतले टायर हैं और बहुत ही सही ग्रिप भी मिलती है इसमें। एम आर एफ का टायर डला हुआ है इसके इसके अंदर, आगे वाला पीछे वाला दोनों। और एम आर एफ के जो टायर होते हैं ना भाई, वो बुढ़े होने के बाद भी, भी टायर ऑलमोस्ट खत्म हो चुका है, ठीक है। देखो बिल्कुल खत्म हो गया टायर, मैं आपको दिखाऊंगा ना, आपको कहीं पे भी ग्रिप नहीं दिख रही दिख रही होगी हल्की सी भी है देखो। बिल्कुल सपाट हो चुका है टायर, लेकिन इस बाइक की अभी भी जो ग्रिप है ना, मैं अभी एक लॉन्ग टूर लगा के आया हूँ उससे, लगभग 300 किलोमीटर के आसपास। अम्बाला से गुड़गांव गया था, उससे भी आगे गया था। अम्बाला से गुड़गांव लगभग ढाई सौ किलोमीटर पड़ता है तो नॉन स्टॉप गया था, इसको सिंगल स्टॉप लिया था बस एक रास्ते में। उसके अलावा नॉन स्टॉप ढाई सौ किलोमीटर बाइक चली, कुछ इसने दिक्कत नहीं दी, कुछ इशू नहीं दिया, माइलेज भी अच्छा खासा दिया और परफॉर्मेंस में भी कोई इशू नहीं थे। एट्टी टू नाइन्टी अगर आप इसको चलाते हो ना ना आपको वाइब्रेशन फील होती है, ठीक है, ना आपको सरदर्दी लगती है कुछ की बाइक आउट ऑफ़ कंट्रोल हो रही है, कंट्रोल नहीं होगी। एट्टी टू नाइन्टी हाईवे मेरे हिसाब से एक डिसेंट स्पीड है। हाँ जब आप नब्बे क्रॉस करते हो ना तो थोड़ा सा आपको लगता है यार डर, ठीक है, और वो बाइक में छोड़ो, वो कार में भी थोड़ा बहुत है, अगर आप छोटे सेगमेंट की कार चला रहे हो तो उसमें भी आपको डर लगेगा, ठीक है। अगला जो डिसएडवांटेज है ना भाई, इसकी सीट, भाई इससे वाहियात सीट मैंने ना अपनी ज़िंदगी में नहीं देखी है पिलियन के लिए। अगर कोई है इससे वाहियात तो बताना, इतनी वाहियात है ना ये सीट यार, पीछे वाला बंदा तो इस पर बैठ ही नहीं सकता, और अगर बैठ भी रहा है ना तो ये लगा लो पंद्रह किलोमीटर से ऊपर वो जाने के बाद उसकी कमर टूटनी शुरू हो जाती है, ठीक है। और मैं अपने एक्सपीरियंस से बता रहा हूँ, मेरे साथ के एक्सपीरियंस से बता रहा हूँ, ठीक है। और मतलब मैं तो पीछे बहुत ही कम बैठा हूँ इस बाइक में, जो पीछे बैठा है ना वो इसके बारे में बताएगा कि पीछे वाली सीट कैसी है इसकी, ठीक है। मैं कैमरा टर्न कर देता हूँ क्योंकि जो कैमरे के पीछे बंदा है ना वो ही जानता है पीछे की कंडीशन। सो भाई दोनों माइक हमने कनेक्ट कर लिए हैं, ठीक है। तो वीरेंद्र आप भाई बिल्कुल सत्य बताना, पीछे बैठ के कैसा लगता है इस बाइक में?
भाई सीरियस नोट पे बताऊँगा, पीछे बैठ के नो डाउट फ़र्स्ट हैंड जो बैठता है उसके लिए तो ठीक है, और लाइक कुछ टाइम के लिए लाइक मैक्स टू मैक्स एक घंटे तक राइड करेंगे ना तो सेफ़ है। अगर उसके आगे अगर कंटिन्यू करते हैं राइड को तो पीलियन तो मतलब बैक पेन होगा ही होगा, और जो राइडर है उसको भी डिस्कम्फर्ट फील होता है। सो, इस बेसिक्स पे बस बाइक का थोड़ा सा इशू है कि इसकी जो पिलियन सीट है अगर आप इसमें कुशनिंग वगैरह करवा दें तो बेस्ट रहेगा। है पर सम टाइम कुशनिंग भी कुछ टाइम के लिए वर्क करती है उसके बाद तो लाइक जैसे मैंने आपको बताया मैक्सिमम एक आवर से ज़्यादा अगर आप कंटिन्यू करते हैं राइड तो उसमें आपको थोड़ी सी दिक्कत हो सकती है कमर में। बट वेल इन केस बाकी एवरेज के अकॉर्डिंगली बाइक बहुत अच्छी है और लाइक लुक्स वाइज भी ये वाला जो मॉडल है सीरियसली आई थिंक 2016 और 17 मॉडल है तो इसका जो लुक्स है जैसे कि हमने बताया कि वाइज़र इंस्टॉल करवाए हैं और इससे इस बाइक की जो लुक है और ही ज़्यादा इन्हेंस हो चुकी है और भी ज़्यादा कि लोग पहचानते लोग पूछते हैं इस चीज़ के बारे में कि कौन से।
भाई पहले वाइजर जब नहीं था तो उस टाइम पे कैसी लगती थी? लगती थी ना चुम्पा सी।
भाई ऑब्वियसली यार आप गाइस देख सकते हैं यार वाइजर लगाने से इट्स काइंड ऑफ़ बाइक में एक अलग ही लुक आई है और आप देख सकते हैं कि ये जो पुराना वाइजर था ये कुछ ज़्यादा अच्छा भी नहीं था।
देखो ये ना इसका
अब ये लगाने से इस पर कितना ही फ़ायदा हुआ है कि लोग पूछते हैं हमसे रुक रुक के भाई ये कौन सी बाइक है कौन सी बाइक है?
हाँ सो मतलब बहुत से लोगों को पता लगता नहीं है क्योंकि सबसे बड़ी बात है एक तो एग्जॉस्ट टिप इसका इतना मतलब ऑर्डिनरी नहीं दिया हुआ है। अगर आप देखेंगे ना आर वन फाइव में जो एग्जॉस्ट टिप है ना वो भी थोड़ा सा ऑर्डिनरी दिया हुआ है, ठीक है। लेकिन
एक चीज़ तो और इस पे जो जो नो नोट्स है ना लाइक एग्जॉस्ट की नोट्स है वो डबल है डबल एग्जॉस्ट है एक तरह से। सिंगल एग्जॉस्ट पे ड्यूल नोट्स है इसकी।
हम्म तो ये चीज़
सो, आवाज़ भी कुछ अलग सी आती है लाइक इसमें एग्जॉस्ट की ज़रूरत नहीं है विदाउट एग्जॉस्ट ही इसमें काफ़ी अच्छी वॉइस आती है। अगर एक बाइक बंदा राइड करता है एक राइडर तो उसको अच्छा फील होता है लाइक कि मतलब पता नहीं लगता उसको एकदम राइडर की तरह फील होता है एज अ नॉर्मल बाइक में भी।
हम्म हम्म।
तो ये इसका एक एडवांटेज है जो कि मुझे तो बेसिकली अच्छा लगता है इस बाइक के हिसाब से। और लुक्स तो इसकी सीरियसली ब्लैक कलर में तो काफ़ी औसम लुक्स है।
और भाई ये ना बहुत ही लिमिटेड बाइक थी जो ब्लैक कलर के अंदर आई थी, मैं आपको लिटरली बता रहा हूँ। और ये बात भी ना मुझे नहीं पता था। गुरविंदर मेरे को एक बंदा मिला था, मैं अभी सुजुकी की सर्विस में इसके ना डिस्क पैड वगैरह चेंज कराने गया था, ठीक है? तो मुझे एक बंदा मिला था तो उसने मेरे को रोक के पूछा, भाई ये वाइजर कहाँ से लिया आपने? तो आ, मैंने उससे पूछा कितने का होगा? बोलता भैया हज़ार पंद्रह सौ का। मैं क्या ये ढाई सौ रुपये का मैंने सिर्फ़ लिया था वाइजर ऑनलाइन अभी टू नाइन्टी नाइन का है शायद मैंने दो सौ तीस दो सौ मतलब दो सौ से ढाई सौ के बीच में लिया था। तो मतलब ये वाइजर ना उस बंदे ने पूछा कितने का लिया है? बोल मैंने उससे पूछा मैं भाई आप बताओ कितने का होगा? उसके पास भी जिक्सर ही थी ग्रे कलर की और अमन नाम है उनका यूट्यूबर है वो भी और INSTAGRAM वगैरह वीडियो वगैरह डालते रहते तो मैंने बोला भाई ये मैंने ढाई सौ रुपये का लिया है। ठीक है, दो सौ से तीन सौ के बीच में था, दो सौ बीस का था, दो सौ तीस का था या ढाई सौ का, दो सौ सत्तर अस्सी, ऐसे ही कुछ होगा मतलब दो सौ से तीन सौ के ब्रैकेट के अंडर था। अभी एग्जैक्ट प्राइस तो मुझे याद नहीं है, बट मैं लिंक फिर भी डिस्क्रिप्शन में डाल दूँगा। और बहुत ही सही था भाई, सिर्फ़ ढाई सौ रुपये लगे मेरे घर पर डिलीवर हो गया, खुद मैंने इंस्टॉल कर लिया, ड्रिल मशीन से चार इसके अंदर सुराख मारे और इंस्टॉलेशन हो गई। और इसके बाद इसकी जो लुक्स है ना, बहुत ही सही हो गया। और विंड ब्लास्ट भी ना भाई बाइक पे बिल्कुल फील होता नहीं है। पहले थोड़ा बहुत विंड ब्लास्ट फील होता था, लेकिन इसकी वजह से क्या है ना, हवा सीधा ऊपर से निकल जाती है। तो ये चीज़ भी बढ़िया है कि अगर आप हाईवे वगैरह पर राइड कर रहे हो तो एक एक्सटेंडेड वाइजर अगर आप लगाते हो ना तो आपको ये मतलब बहुत ही बढ़िया है और बहुत ही सॉलिड है भाई। ऑलमोस्ट डेढ़ दो साल तो इसको हो गए होंगे लगाए हुए। तो भाई इसका जो है ना लिंक वगैरह भी मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दूँगा जिस भाई को लेना है, जिसके पास ये वाली बाइक है या और भी कोई बाइक है मतलब जिसको वाइजर एक्सटेंड कराना है तो मेरे हिसाब से बहुत बढ़िया वेरिएंट है, बहुत अच्छी चीज़ है। और यही ना आ, मतलब दुकान वाले ना इसी चीज़ के आपसे सात सौ आठ सौ रुपये कई बार चार्ज कर लेते हैं। मैं लिटरली बता रहा हूँ, मैंने दुकान में पता भी किया था एक बंदे से वाइजर का, बट ये नहीं बबल वाला था वो, तो उसने मेरे को ग्यारह सौ रुपये बोला। तो फिर मैंने कहा यार यही ठीक है, इसी पे अगर मैं रैप भी कराता हूँ ब्लैक कलर का तो और ज़्यादा अल्टीमेट ये बाइक लगेगी। ठीक है, और चाबी देख लो भाई, इसकी सबसे बड़ी बात है ना, हायाबुसा जैसी चाबी आती है, सेम हायाबुसा में भी आपको यही चाबी मिलेगी। ठीक है, आप देख लेना चाहे जाके, अगर आपको डाउट है ना, हायाबुसा में और उसमें सेम चाबी मिलती है आपको। और अभी ना मैंने इसका चेन सेट वगैरह भी चेंज कराया, तो आपको एक चीज़ और बता देता हूँ कि ये बहुत बढ़िया चीज़ जो मैं आपसे शेयर करने वाला हूँ। इसके जो ब्रेक पैड्स वगैरह है ना, वो भी ज़्यादा लंबे समय बाद चेंज होते हैं। मतलब जैसे आर वन फाइव वगैरह में आपने देखा होगा कि आर वन फाइव में क्या है, अपना जो हर साल या हर सर्विस पे जब भी आप कराते हैं, हर तीन महीने में कंपनी रिकमेंड करती है सर्विस कराने के लिए। हर बार जितनी बार मैंने साल बोल दिया गलती से, हर बार जितनी बार भी आप सर्विस कराओगे ना उसकी, तो मैक्सिमम बोलते हैं कि उसके ब्रेक पैड चेंज करने पड़ते हैं। और ब्रेक पैड्स भी उसकी बहुत महंगे, आई थिंक दो ढाई हज़ार के आसपास है दोनों आगे पीछे वाले, दो दो ढाई हज़ार रुपये के हैं उसके आगे पीछे वाले आई गेस. ठीक है, एग्जैक्ट तो मुझे नहीं पता, अगर आप लोगों को पता है तो बताना। मैंने रिसेंटली भी इसके ब्रेक पैड चेंज कराए, तो मुझे जो कॉस्ट आई ना, लगभग मैं एक मिनट चेक करके आपको बता देता हूँ, चाहे प्रूफ भी मैं आपको दिखा देता हूँ कितने के हैं, आपको अगर डाउट होगा तो। लगभग साढ़े तीन सौ रुपये का फ्रंट वाला था और उतने का ही लगभग था पीछे वाला। ठीक है, तो ये देखो ये है इसके जो रियर वाले थे, पीछे वाले थे, वो थे तीन सौ थ्री नाइन्टी सिक्स के और जो फ्रंट वाले वो तीन सौ साठ के थे। तो टोटल जो मेरा कॉस्ट बनना चाहिए था, पता है कितना बनना चाहिए था? चार तीन सात सौ, साढ़े सात सौ रुपये, लेकिन मैंने पे पता है कितना किया एजेंसी में? ग्यारह सौ छियालीस रुपये। ठीक है, अब लोग पूछेंगे क्यों? क्योंकि डेढ़ सौ रुपये इसमें लेबर है और एक सौ सत्तर रुपये उन्होंने जीएसटी पता नहीं किस चीज़ का ले लिया। तो पार्ट अगर आप बाहर से ले रहे हो, अगर आप कोई बाहर आपका बंदा है जानने वाला तो अगर आप उससे लगवा सकते हो तो आप ये अपने जो पैसे बचा सकते हो। मुझे इस बारे में पता नहीं था, मुझे था थोड़ा बहुत होगा चार्जेस, मैं आठ सौ नौ सौ रुपये लेके चल रहा था। तो इस हिसाब से मतलब आप लगा लो साढ़े सात सौ के दोनों ब्रेक पैड आ गए इसके। और चेंज मैंने कब कराए थे, मैं लिटरली बता रहा हूँ आपको, नौ हज़ार किलोमीटर पे इसके जो है, नौ हज़ार किलोमीटर से पच्चीस हज़ार किलोमीटर, लगभग पंद्रह सोलह हज़ार किलोमीटर चलने के बाद इसके ब्रेक पैड चेंज हुए हैं, ठीक है। या मेरे हिसाब से मुझे याद भी नहीं है, हो सकता है पहली बार चेंज हुए हों, ठीक है, ब्रेक शू वगैरह और इसके। तो ये है कि भाई इसकी जो मेंटेनेंस वगैरह भी बहुत कम है। सर्विस कॉस्ट जो इसकी है, मैंने अभी रिसेंटली बाहर कराई थी इसकी सर्विस, हमेशा मैं एजेंसी में कराता था, लेकिन एजेंसी में क्या है, अब की बार पाँच सौ रुपये लेबर चार्ज ले रहे थे वो लोग, ठीक है। तो मैंने सोचा यार पाँच सौ रुपये लेबर चार्ज थोड़ी ज़्यादा नहीं है, तो मैंने बाहर कराई, सिंथेटिक ऑयल डलाया, सब कुछ डलाने के बावजूद मेरी इसके अंदर जो है लगभग आई थिंक हज़ार रुपये के अंदर अंदर पूरी सर्विस हो गई थी। और पहले एजेंसी में भी उतने में ही होती थी, लेकिन एजेंसी में जो तेल है ना वो सेमी सिंथेटिक डालते थे, तो मैंने इस बार इसमें तेल भी अच्छे वाला डलाया और सब कुछ करा के इसकी जो कॉस्ट मेरे को हज़ार रुपये पड़ी सर्विस की। तो सर्विस आपको इसका चार हज़ार किलोमीटर पे होनी है और हज़ार रुपये कॉस्ट पड़ेगी, ठीक है। अगर आप बाहर से कराते हो और थोड़ा बहुत नेगोशिएट कर सकते हो। अगली चीज़ ब्रेक शू मैंने आपको बता दिया, ब्रेक पैड मैंने आपको बता दिए। अब जो है चेन सेट इसका एक चेंज हुआ है, मैं एक बार दिखा देता हूँ आपको। इसमें बिल्कुल ब्रांड न्यू चेन सेट पड़ा हुआ है और इसकी जो कॉस्टिंग थी ना लगभग साढ़े सोलह सौ का चेन सेट था, दो सौ तीस रुपये का एक बेयरिंग था और ढाई सौ रुपये I guess उन्होंने लेबर चार्ज लिया था। तो मेरे को लगभग बाईस तेईस सौ रुपये जो है टोटल इसके जो चेन सेट की कॉस्ट आई थी। अगर मैं नहीं चाहता तो नहीं भी कराता, लेकिन खट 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 बहुत आवाज़ करने लगा था। और चेन सेट ख़राब कैसे हुआ था वो भी मैं आपको बता देता हूँ। तो मैं एक लॉन्ग ट्रिप पे था, तो लॉन्ग ट्रिप पे क्या हुआ, मैंने इसकी चेन टाइट करा दी और उस बंदे ने जो था ना चेन टाइट करने वाला वो नवा था, नवा मतलब न्यू, ठीक है, बिल्कुल नौ सिखिया था। उस बंदे ने भाई चेन ज़्यादा टाइट कर दी, मैंने भी ध्यान नहीं दिया। कुछ किलोमीटर चलने के बाद, बीस पच्चीस किलोमीटर चलने के बाद मुझे थोड़ा सा एहसास हुआ कि यार गाड़ी भारी चल रही है। फिर मैंने दूसरे जो मैकेनिक है उससे उसको चेक कराया तो उसने बोला भैया आपकी चेन ज़्यादा टाइट की हुई है। फिर उससे मैंने थोड़ी लूज़ कराई, लेकिन तब तक कांड हो चुका था, ठीक है। तो इस चीज़ का भी आप लोग ध्यान रखो बाइक को मेंटेन करते हुए कि चेन सेट वगैरह ना आपकी बहुत ही क्रूशियल चीज़ होती है। तो चेन अगर टाइट करा रहे हो ना किसी अच्छे मिस्त्री से कराओ, ऐसे किसी बच्चे बुच्चे से मत कराओ। वो लड़का था जिससे मैंने करा दी, इसीलिए मेरे को इशू हुआ, ठीक है। बाकी पीछे भी इसमें एलईडी मिल जाती है, आगे की लाइट मैंने बता दी कि भाई थ्रो अच्छा है नहीं, और मैं भी प्लान कर रहा हूँ इसमें एच की जो लाइट आती है ना वो वाली लगाने के लिए प्लान कर रहा हूँ। मेरे को मिलेंगी तो मैं दिल्ली वगैरह जाऊँगा तो लेके आऊँगा, क्योंकि यहाँ पे बहुत महंगी बताइए। मैंने पता किया था तो यहाँ मेरे को बताइए दो हज़ार बाईस सौ रुपये की लाइट जो आती है वो मेरे को बताई चार हज़ार की, दो हज़ार की मेरे को बताइए हार्नेस, और छः हज़ार रुपये की मतलब लाइट लाइट और लाइट और हार्नेस बताइए जो सिक्सटी वॉट वाली आती है। और मेरे को दिल्ली में मिल रही है वो बत्तीस सौ रुपये में सारा कंप्लीट, बस आना जाना लगेगा मेरा दो सौ तीन सौ रुपये का ट्रेन में, तो मैं ला के लगवा लूँगा, ठीक है। बट एक चीज़ समझ में आ नहीं रही है गुरविंदर, इसमें लगाऊँ कहाँ पे? फ्रंट मडगार्ड पे लग लग पाएगी और तो कहीं लगेगी नहीं, क्योंकि इसमें लेग गार्ड वगैरह नहीं आता है। तो यहीं पे मैं सोच रहा हूँ इसके लगवा दूंगा। तीन सौ तीन सौ किलोमीटर बाइक जो है नॉन स्टॉप चली है, लेकिन एक मतलब कभी भी ऐसा नहीं हुआ मुझे कि भाई बाइक ने दिक्कत दी है। और मतलब मैं लकी मानता हूँ इस बाइक को। अभी जब इसका जो अगले वाले ब्रेक शू ख़राब हुए ना, मैं आपको बताऊँ, मैं राइड पे था, ठीक है, मैं कहीं पे रुका खाना खाने के लिए, मैंने ब्रेक लगाए, तो ब्रेक जब बाइक रुकी ना तो हल्के से ना ब्रेक टायर टायर इसके चिपक गए, हल्के से जो टायर है वो चिपक गए टायर अंदर से, मतलब मेरे को ऐसा फील होता है कि कुछ रोक रहा है ज़बरदस्ती बाइक को, तो मुझे पता लग गया भाई इसके जो है वो गए। फिर हल्की हल्की ची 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 की आवाज़ आने लगी, तो मैं समझ गया भाई गए अगले ब्रेक पैड, तो फिर मैंने तुरंत चेंज करा लिया। मतलब कोई भी दुर्घटना या बड़ा हादसा होने से बच गया। अगर मैं ब्रेक पैड चेंज नहीं कराता ना आगे वाले इसके जो डिस्क वाले हैं, तो भाई हो सकता है इसकी डिस्क खत्म हो जाती, हो सकता है मेरा एक्सीडेंट हो जाता, कुछ भी हो सकता था। लेकिन इतनी भाग्यवान और इतनी लकी ये बाइक रही है, किसी ने कभी आज तक मेरे को धोखा नहीं दिया, ठीक है। बाकी रिलायबिलिटी की बात करें, सुजुकी आंख बंद करके ले सकते हो आप, रिलायबिलिटी बहुत सही है इस बाइक की। अगर आपको प्राइस वगैरह सही लगता है ना, तो मैं कहूँ नए वाली लेने से बढ़िया ना भाई, अगर ऐसी आपको मिल जाए ना कोई बाइक चालीस पचास हज़ार रुपये में, तो आप ऐसी उठा लेना, क्योंकि इसका माइलेज भी अच्छा है, परफॉर्मेंस भी अच्छा है, और टॉप एंड भी ना नए वाले से ज़्यादा जाती है, ठीक है, क्योंकि कार्बोरेटर थी। आजकल जो एफ आई आ रही है वो थोड़ी सी ठीक नहीं है, थोड़ी बहुत दिक्कत वगैरह कर देती है। तो बस यही था इस बाइक के बारे में। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी है तो इस वीडियो को एक लाइक ज़रूर दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। फिर मिलते हैं किसी नई वीडियो में किसी नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।